नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अनुभव सिंग है और आज बात करेंगे आने वाले 18 मार्च 2024 को शनी देव के उदय के बारे में जैसा आप जानते हैं कि बीते दिनों फरवरी 2024 में शनी अस्थ हो गए थे और अब आने वाले 18 मार्च को शनी फिर से उदय हो जाएंगे हाला कि ये घटना सिर्फ शनी के उदय या अस्थ होने के बारे में नहीं है हम ये जानेंगे कि ये चीज इतनी खास क्यों हो रही है तो आप जानते होंगे कि इस तमें शनी के साथ मंगल और शुक्र ये दो ग्रह एक साथ गोचर कर रहे हैं 15 मार्च 2024 को मंगल भी अपनी उच राशी मंकर राशी को छोड़कर कुम्भ राशी में गोचर करने लगे शनीदेव का गोचर अल्रीडी कुम्भ राशी में जारी था बस हुआ ये कि शनीदेव अस्थ से अब उदय हो रहे है और एक बहुत सर्प्राइज बात ये है कि इस टाइम पर शुक्र का गोचर भी इसी राशी में यानि शनी और मंगल के साथ हो रहा है ये जो कॉंबिनेशन है ना मंगल शुक्र और शनी का ये कॉंबिनेशन अपने आपने बहुत अटपटा या यूं कहलीजे कि बड़ा सर्प्राइज देने वाला है जहां मंगल और शनी आपस में नैसरगिक शत्रू है इनके योग को विसफोटक योग कहा जाता है वहीं शनी और शुक्र आपस में उतने ही नैसरगिक मित्र है देखिए मैं ये तो नहीं कहूंगा कि ये गोचर या ये कॉंबिनेशन बहुत खराब है या बहुत अच्छा है लेकिन मैं आप एक बात आपको बहुत साफ बता दूँ ये गोचर कुछ बड़ा प्रभाव देने वाला है यानि ये नॉर्मली तो गुजरेगा नहीं ये कोई नो कोई मेजर चेंज लेकर जरूर आएगा अब हर लगन और राशी के लिए चेंजे किस टाइप के होंगे और इसका उपाय क्या है हमें क्या करना चाहिए उन सब के बारे में चर्चा करेंगे तो चलिए देरी न करते हुए शुरू करते हैं जैसा मैंने आपको पिछले कई वीडियो में बताया है फिर से आपसे यही कहना चाहूँगा कि आपको कोई भी गोचर या कोई भी राशी परिवर्तन दोनों तरह से देखना चाहिए अपने लगन से भी और अपनी राशी से भी लगन का मतलब होता है आपकी जन्म कुंडली जिस नंबर से शुरू हो रही है आपको वो देखना है वो आपका लगन है और जिस राशी में यानि जिस नंबर में आपके चंद्रमा जहाँ पर भी कुंडली में चंद्रमा बैठे हैं वहाँ पर कौन सा नंबर लिखा है वो आपकी चंद्र राशी है अगर आप कहते हैं कि सर जो आप बोल रहे हैं ये मेरे लगन से तो खराब है लेकिन राशी से अच्छा है देन इसका प्रभाव जो होगा वो आपके लिए मीडियम होगा अगर आप कहते हैं कि सर आपने मेरे लगन और राशी दोनों के लिए अच्छा बताया है देन ये प्रभाव आपको एक्स्ट्रीम अच्छे रिजल्ट देगा अब थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं मंगल और शनी के बारे में, आप ये जानते होंगे कि शनी अपनी राशी या किसी भी राशी में अगर वो वापस गोचर करके आएंगे तो उनको 30 वर्ष का लगबग 30 years का टाइम लगता है, मंगल लगबग 45 दिनों में राशी परिवर् तन के ग्रह दोनों major planet होते हैं, मैंने अपने astrological वीडियो में कई बार आप से ये बात कही है, कि जब भी आपकी life में कोई बहुत बड़ा major change आ रहा हो, आपका life ऐसे phase से गुजर रहा हो, जब या तो आप बहुत ज़दा खोश हैं, या आप बहुत ज़दा परिशानियों मे आपनी कुंडली खोल कर आप देखेगा, आपको पता चल जाएगा कि आपकी कुंडली में उसी टाइम पे मंगल और शानी का involvement मिल ही जाएगा आपको, तो इसलिए जब ये दो ग्रह इतने बड़े ग्रह या यूँ कहले जे इतना impact डालने वाले ग्रह आपस में मिलते हैं, ये कोई न कोई major change लेकर तो आते हैं, तो चलिए देरी न करते हैं शुरू करते हैं, to the point बात करने के कोशिश करेंगे और प्रयास करेंगे हर एक लगन और राशी के लिए इसका प्रभाव कैसा होगा, सबसे पहले बात कर लेते हैं मेश राशी के लिए, देखे अगर आपक आपके 8th house के Lord होते हैं, और 1st house यानि लगन के Lord होते हैं, शनी की बात किया जाए तो शनी आपके दशमेश होते हैं, और खुद एक आदशेश होते हैं, यानि 10th house और 11th house के Lord होते हैं, शुक्र की बात किया जाए तो शुक्र आपके धनेश होते हैं, और साथ-साथ आपके ऐसा भाव तो नहीं है जिस भाव में ये दोनों ग्रह एक साथ दृष्टी डाल रहे हो तो वैसी स्थिती में वो कौन सा भाव होगा जहां मंगल और शनी दोनों देखेंगे हाला कि महाशुक्र की भी दृष्टी होगी लेकिन पंचम भाव फिफ्थ हाउस वो भाव है जहां पर ये दोनों भारी भर कम ग्रह एक साथ अपनी दृष्टी डालेंगे यहां के प्रतियाप को बहुत एलेट रहना है शनी का आपके एलाय में था उसमें अस्त हो जाना उतना अच्छा रिजल्ट देने वाला नहीं था अब शनी का उदय हो जाना आपके लिए ज्यादा अ यानि अब जो आप सोचेंगे कम से कम आप उसमें इनिशियेटिव लेंगे और अगर आप इनिशियेटिव लेंगे तो उसमें सक्सफूल होने की चांस आपको रहेंगे एक बात आपने गौर की बीते दिनों कि आपका स्वास्त बहुत अच्छा रहा नोटिस करिएगा कि को घराएंग का खान पान रहें सान बहुत अच्छा है बहुत कंटरोल हे तो ही आपका स्वास्त अच्छा रहा होागा नहीं अश्प आ च्खुल लेंगे और यह चीज जो मैंने बताये अप लूप में थे। करूंग तो वैसा हो जाएगा सोच तो रहे थे लेकिन आपको profit हो नहीं रहा था वो चीज़ें खतम हो जाएंगे आपके कामों में जो extreme delay चल रहा था यानि आप देख रहे थे कि मेरा मैं कोई भी काम करने जाता हूं दो दिन का काम होता है पहले ही मालूम चल जाता है कि उसमें 10 दिन लग जाए यानि काम थोड़े से जल्दी होने लगेंगे relationship में अगर कोई issue आ रहा था relationship में बीना वजह आपके कोई परिशानी हो रही थी तो ठीक हो जाएगी health issue जो था वो समलेगा मैं यह नहीं कह रहा कि आपकी health पूरी तरह recover हो जाएगी लेकिन यहां से आप recover की तरफ बढ़ने इस दौरान आप में थोड़ा सा emotional imbalance महसूस किया ऐसा आपको लगा कि आपकी भाम ना है आपकी feeling जो है वो एक side नहीं रह पा रहे हैं आप एक जैसा नहीं सोच पा रहे हैं उथल पुथल है आपके अंदर वो चीज कंट्रोल में आ जाएगी अब देखिए मंगल यहां से आपकी इच्छा पूरती में कोई ना कोई इजाफा होने वाला है अगर आप कोई काम महनत से कर रहे हैं यह वो time होगा जिस time पे आपको अचानक से देखेगा कोई बड़ा लाव हो जाएगा आप अगर महनती हैं आप कोई business कर रहे हैं तो business में आपको अचानक से growth देखने क लिए मिलेगी आप जॉब कर रहे हैं तो आप 100% इंक्रीमेंट या प्रमोशन का एक उम्मीद लगा सकते हैं कि हाँ आपको प्रमोशन मिलेगा कोई भी ऐसा काम जो पहले आपका डिले हो रहा था इस दोरान पूरा होने के पूरे चांस हैं यह जो मंगल और शनी का 11th हाउस मे उदय हो जाएंगे यानि all over अगर कहा जाए तो मेश लगन और मेश राशी के लोगों के लिए शनी का उदय होना profitable ज्यादा है यानि आपको profit ज्यादा होगा नुकसान कम होगा अब नुकसान सुन लिजे किस छेत्र में होगा सबसे पहले तो आपको अपनी health का ख्याल रखन कि डिले हो रहा है तो बाद में देखेंगे अभी ही लगिए उस काम में अभी ही प्रयास करी आपको उसमें सफलता मिलेगी फिर्फ था उसमें इन दूनों ग्रहों की दृष्टी उन लेडीज के लिए बिल्कुल अच्छी नहीं है जो या तो बेबी प्लैन करने के लिए स स्थितियां भी पहुंच सकती हैं अगर आपकी अपनी जन्मकुंडली में स्थितियां बहुत खराव ही इस दौरान आप अपने लाभ से यानि जो इनकम है जैसे अभी तक अगर आपके उपर कोई कर्ज था या अभी तक आपको कुछ लोग परेशान कर रहे थे अचानक आ यह तो यह गोचर बहुत अच्छा है लेकिन आपके पर्सनल रिलेशन आपकी हेल्थ खास तोर पर आपको इमोशनल जो आपका एक बैलेंस है उसको यह गोचर बिगार सकता है इस दौरान आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है अपने द्वारा लिए फैसलों पे यह व लेकिन दिक्कती है कि शनी दो ऐसे ग्रहों के साथ बैठे हुए हैं जिन दोनों ग्रहों का प्रभाव शुक्र को कमजोर करेगा मैंने कई बार आपके बेसिक वीडियो में एक बात कही है कि शुक्र और बुद्ध ऐसे सौफ्ट प्लैनेट होते हैं जो जरह सा प्रॉब्लम अगर आपने देखा हो तो आपके लगनो राशी से राहु बार में चल रहे हैं वो भी एक पेनफुल कंडिशन है रात को नीन नाना बेचैनी होना हर बंते काम बिगड़ जाना अचाना थौटफुल हो जाना दिमाग एक जगे रुखना नहीं या फिर बंते हुए काम जो को चौरा चढ़ाने का मतलब होता है यहानमान जी का इसरे श्रंगार माना जाता है इसने हनमाँ झी का सिंदूर थोड़ा सा चमेली का तेल या अगर आपके पास चमेली तेल उपलब्द नहीं है तो आप उसमें शुद गाए का गी भी आड़ करके आप चौरा-चणा सकते अब मेश राशी के बाद अगर बात करें विरिशब राशी देखे आपके लिए अगर आपके जन्म कुंडली दो नमबर से शुरू होती है तो यह वीडियो आपको देखना है अगर आपके जन्म कुंडली में जहां पर भी चंद्रमा बैठे हैं वहाँ पर अगर दो नमबर आपके लिए पहली चीज तो यह कि शनी सबसे ज़्यादा योग कारक प्लैनेट है नमबर दो आपके दशाम भाव में मंगल शनी और शुक्र की का कॉम्बिनेशन होने जा रहा है देखिए योग कारक प्लैनेट है न शनी आपके लिए आपके लिए मैं आपको एक बात बह द्रिष्टी रहेगी और सेवेंथ हाउस में अब एक बात याद रखेगा यहां पर सबसे ज़्यादा जो आपको गौर करना है मंगल आपके लगन को देख रहे हैं चौति द्रिष्टी से और शनी आपके सेवेंथ को आपका दोनों केंद्र भाव ये दो पाप ग्रहे लेकिन पहले से वह काम नहीं हो पा रहा था अचानक आप देखेंगे कि यूँ ही बहुत ज्यादा प्रयास आपने नहीं डाला तब भी वह काम आपका हो गया आपको ऐसा महसूस होगा कि हाँ भाग ये उदर जैसा हुआ हो या आपको दो-चार काम अचानक जली-जली बन जाएं ऐसा जिन लोगों को जॉब नहीं मिल रही थी उनके लिए बहुत अच्छा टाइम है आपको कोई अच्छी तगड़ी जॉब मिल सकती है जो लोग जॉब में ट्रांसवर का सोंच रहे थे यह सोंच रहे थे कि मुझे बस इस जगह से हटा दिया जाम किसी दूसरी ज जल्दी करो अगर आपने इन्हीं दोनों कामों की बीच में बैलेंस कर लिया तो यकीन करिए कि यह जो यह गोचर है यह गोचर आपको आपकी लाइफ में यह कोई बहुत बड़ी सफलता दिलाने के लिए आया है एक ऐसी सफलता जो यूजली आपको पहले देखने के लिए नहीं मिली अगर आपने किसी गवर्मेंट एक्जाम को मेहनत से एक्जाम के लिए पढ़ाई किया और उसका रिजल्ट इसी बीच आना है तो आप यह मान के चलिए कि 99.9% चांसेज हैं कि आप उस एक्जाम में सिलेक्ट हो जाएंगे अगर आपने किसी जॉब के लिए अप इंटरव्यू दिया हुआ उसके रिजल्ट नहीं आए तब भी इसके 90% चांसेज हैं कि आपको इंटरव्यू में सिलेक्ट कर लिया जाएगा अगर आप किसी बिजनेस को शुरू करने के लिए सुच रहे थे तो यह बिल्कुल सही टाइम है आप उस बिजनेस को शुरू कर नहीं होते हैं अगर आप देखें तो मंगल और शनी दोनों आपके आपके 4 of the house विल को हमको हमारा घर मिल जाए आप देखेंगे कि इसी दोरान अप अपने घरicitsterreich बिबताइ llet ये वही टाइमर जिस टाइम पर प्रॉपर्टी से जुड़ा अगर कोई विवाद है वो भी सौट आउट हो जाएगा प्रॉपर्टी खरीदना चाहा रहे थे वो भी आप खरीद लेंगे बस आपको अपनी मेहनत मतलब अपनी कोशिश जो है वो कम नहीं करने जैसे कई बार ऐसे होता है हम कोई चीज करना चाहते है और उसके लिए हम लगतार कोशिश कर रहे हैं लेकिन हमको अच्छे रिजल्ट नहीं मिल रहा है या हमको बेह्तर आप्शन आपको दिखाई देने लगेंगे देखे समाज में मान, समाइन, पत्द, प्रदिश्ठा के लिए यह योग तो अच्छा है ही साथ में किसी भी तरह की प्रॉपर्टी वाहन या आप कोई गाड़ी खरीदना चाहते हैं घर बनाना चाहते हैं उसके लिए भी बहुत अच्छा है हाँ मैं इसके लिए कहूँगा कि क्यों कि चौथे भाव में शनी और मंगल दोनों की दृष्टी है तो इस टाइम पे आपको दो चीज़ों को बहुत ख्याल रखना है एक अपने मदर की हेल्थ का और एक अपने फादर की हेल्थ का सेम एस दो चीज़ें आपको और ध्यान र किसी भी चीज़ को आप हलके में मत लीजेगा कि यूँ ही होगा ठीक हो जाएगा आपकी जो लाइफ पार्टनर हैं क्योंकि आप शनी केक दिश्टी आपके सेवेंथ हाउस में दिये तो यह बिजनस के लिए तो बहुत अच्छी है जो लोग बिजनस कर रहे हैं और को मत लीजेगा अगर आपकी किसी से बहस भी होती है तो इगो के चलते आप सूचे कि हम ही इसको दबा ले जाएंगे ऐसे थौट मत लाइएगा क्योंकि यहाँ पर आपको परिशानी देखने को मिल सकती है और लोगर इसके अलावा व्रिशब राशी के लिए ये गोचर जब या आपकी जन्मकुंडली में जहां पर भी चंद्रमा बैठे हैं वहां पर अगर तीन नंबर लिखा हुआ है तो यह राशीफल आपको देखना है शनी मंगल और शुक्र का गोचर आपके नाइन थाउस से यानि भागे भाव से होने जा रहा है जहां पर शनी आपके भाग यह जो गोचर है यह यूँ कहलें कि पहले शनी के उदय होने की अगर बात किया जाया तो उदय होना आपके लिए सेम जैसा मैंने वरिशव लगने के लिए बताया कि शनी का अस्त हो जाना आपके लिए कोई problematic scene नहीं था और शनी का उदय हो जाना आपके लिए और profit देने व बिमारिया, चटे भाव से देखते हैं आपके करजे, चटे भाव से देखते हैं आपके शत्रू, अब आप देखेंगे कि अगर कोई व्यक्ति आपके जवरन पीछे पड़ा था या किसी से आपकी दुश्मानी चल लई थी, मानली जो कोई कोर्ट केस ही क्यों न था, तो आप आप देखेंगे कि उस कोर्ट केस में अब आप जीतने की तरफ आगे बढ़ेंगे, उस कोर्ट केस में जो फैसला है वो आपके पक्ष में आने के चांसेस बढ़ जाएंगे, अगर कोई देवज़ा आपको परेशान कर रहा था आपको चुकता करने कि कोशिश कर रहे थे, आप सुचते थे मैं पैसा कहीं से अरेंज कर लूँ इसको दे दूँगा लेकिन पैसा अरेंज हो नहीं पा रहा था जिसके वज़े से आपके उपर indirectly क्या था प्रेशर था यानि आपको कर्ज इसे परेशानी थी वो कर्ज अब चुकता हो जाएगा क्यों चुकता हो जाएगा तब अचानक तो कुछ होने से रहा लेकिन जब शनी उदय होंगे तब आपका कोई जिसे बहुत बड़ा काम है किसी बड़े काम को आपने टार्गेट किया हुआ है उस बड़े काम को पूरा करने के लिए जो भी पहले स्टेप हैं फर्स्ट सेकेंड थर्ड स्टेप वो शुक्र का नाइन थाूस को देफ आखेंगा कि जोंकि विए जा रहे जा रहे हूं wszystkich बॉंकाए शुक्रिकाओ शुक्रम पहले होने होगा जो पर अब महसूस करेंगे क्योंकि मंगल और शनी जैसे दो intense planet आपके third house को देख रहे हैं जिसकी वज़े से आप देखेंगे कि कोई बड़े बड़े काम जो अगर आपको पहले दिये जाते तो शायद आप मना कर देते कि मुझसे हो नहीं पाएगा वही बड़े काम अब बहुत आसानी से आप चुटकी बजाते solve कर लेंगे हाँ third house आपके छोटे भाई बहनों का है तो दोरान बस ये चीज़ आपको धियान रखनी है कि अपने छोटे भाई बहनों से आपके जो relation है वो relation ज्यादा खराब नहुंँग आपने देखा शनी ninth house में गोचर करते हुए आपके छटे भाई में दृष्टी डालेंगे छटे भाई के ही स्वामी हो रहा है मंगल जो की ninth house में बैठे हुए हर तरह की परेशानी से हर तरह की मुसीबत से जो यह गोचर है combination है यह आपको हाथ पकड़ के बाहर निकाल लेगा या आप यूँ कहलेजे कि वही परेशानीयां जो आपको पहाड जैसी लग रही थी वो परेशानीयां चुटकी बजाते गायब जैसी हो जाएंगी या यूँ कहलेजे कि आपके दुश्मन या आपकी परेशानीयां अब आप से हारेंगी हाँ अपनी कुंडली में मंगल और शनी को जरूर देख लिए जगा कि उनकी जो पोजीशन है वो आपकी जन्म कुंडली में कैसी है इसके अलावा मंगल और शनी जो कि आपके थर्ड हाउस में देख रहा है या आपके पराकरम को बढ़ाने वाले होंगे और विदेश यात्रा के लिए बिजनेस के लिए नौकरी के लिए सारी चीज़ें अच्छी है नाइन थाउस से दक्षिन भारत में साउथ इंडिया में पिता का विचार होता है यहाँ पर भी आपको सेम चीज़ फॉलो करनी है कि अपने फादर से आपके रिलेशन वापे पिता की तबियत का गौत ख्याल रखना है अगर आपके पापा फादर को थोड़ी बहुत भी प्रॉब्लम हो तो उसे आप हलके में ना लें बलके उसका तुरण ट्रीटमेंट लें और खुद भी उनसे आपका जो रिलेशन है उसको अच्छा बना कर चलें शनी की एक द्रिश्टी आपके 11 थाउस में पड़ेगी यहां से वो आपके लाब के रास्ते खोड़ देंगे आपके इंकम बना देंगे यह यूँ कहले जिए इक्छा पूर्ती की तरफ आपको पुश कर देंगे थाउस में द्रिश्टी पड़ेगी तो पराकरम भढ़ा देंगे 6 थाउस में द्रिश्टी पड़ेगी तो आपके दुश्मन आपके कर्ज और आपके परेशानियों इनको हटा देंगे मंगल की दृष्टी पढ़ेगी आपके बार्मे भाव में तो ये विदेश यात्रा के लिए ठीक है लेकिन एक्स्ट्रीम खर्च से आपको बजना है कहीं पर भी आपको लगे कि आपको ऐसा पैसा लगाना है जहाँ पर पैसे की ज़रूरत नहीं वहाँ पर पैसे मत लगाईएगा मंगल की दृष्टी थर्ड हाउस में पढ़ेगी ये भी आपके इन्मिनिटी को आपके पराक्रम को बूस्ट करने वाला होगा फोर्थ हाउस में मंगल की दृष्टी क्योंकि वह भाग्य भाव में बैठे हैं तो ये प्रॉपर्टी के लिए अच्छा है ये इनके एट थाउस में हो रहा है अगर आपके जन्म कुंडली चार नंबर से शुरूग होती है तो ये राशिफल आपको देखना है अगर आपके जन्म कुंडली में जहां पर भी चंद्रमा बैठे हैं वहाँ पर चार नंबर लिखा है तो ये राशिफल आपको देखना हो रहे हैं इसके लावा मंगल आपके टेंथ हाउस के लौड होते हैं और आपके फिफ्थ हाउस के लौड होते हैं शुक्र की बात किया जा है तो शुक्र आपके एलेवेंथ हाउस के लौड होते हैं और फोर्थ हाउस के लौड होते हैं एट हाउस में मंगल शनी और शुक्र अपनी सेहत का खास तोर पे बाहर जब आप निकलें घर से गाड़ी चलाने में रोड में भी इवन अगर आप पैदल चल रहे हैं तो बहुत अलर्ट होके चलें इयरफोन वगएरा ना लगाए रोड में चलते हुए यानि आपको अपना पूरा ख्याल रखना है जब भी हमारे साथ कोई भी ऐसी चीज होती है जो हमारे मन मुताविक ना हो या जिससे हमें नुकसान हो तो हम बोलते हैं दुर घटना हुई दुर घटना का मतलब यह बिल्कुल नहीं होता कि आप रोड में चल रहे हैं कोई गाड़ी आपको ठोक दे वही दुर घटना है गोचर आपको अचानक परिवर्तन को भी दिखा रहा है मंगल और शनी अगर अपनी कुंडली में अच्छे है तो यह पॉजिटिव हो सकता है लेकिन उसके चांसे कम है नेगिटिविटी की तरफ यह थोड़ा सा ज्यादा ले जा रहा है इसलिए करक राशी या करक लगन ही वो लगन है जिसको इस गोचर के दौरान थोड़ा सा अलर्ट रहने की जरूरत है शनी यहां से तीसरी दिख्टी आपके टैंथ हाउस में डालेंगे जो कि उनकी नीच दिख्टी है तो सीडी सी बात है आपके वरक प्लेस में क्योंकि करक लगन में शनी कारक नहीं होते इस दिख्टी आपके second house में पढ़ेगी जहाँ पर मंगल भी देख रहे हैं यहां पर आपको कड़वी वाणी से बचना है और पैसे saving करने की कोशिश करना है जहां पर जरूरत है कि वहां पर आपने पैसे खर्च करें बेवजह ना किसी को पैसा दें और ना किसी ऐसी जग़े खर्च करें जहाँ पर आपको लगता है चलो खर्च कर देते हैं क्या ही हो जाएगा छोटे-छोटे जगहों से आपको पैसा सेव करना है यानि पैसा आपने आपको सही जगह इंवेस्ट करना है शनी की एक दुष्टी आपके फिफ्थ हाउस में पड़ेगी पंचम भाव में या इसी फिल्ड में अपना करियर खोज रहे हैं उनके लिए अच्छा है लेकिन इसके अलावा बाकी लोगों के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक होने वाला है मंगल की एक दृष्टी आपके 11 थाउस में पढ़ेगी ये ठीक है लाव के लिए मंगल क्योंकि मंगल आपके पैसे को बचाने का काम करेंगे यानि जो मैंने आपसे बोला कि आपको पैसे सेविंग करने की तरफ ज्यादा देना है ना कि अभी आप अपना पैसा कहीं ऐसी जगे इन्वेस्टर न करें जहां पर आपको खुद ये ना मालूम हो कि हमारे पैसे के साथ क्या होने व तो आलोवर करक लगन और करक राशी के लिए गोचर कोई बहुत अच्छा नहीं है आपको इस टाइम पे उपायों की तरफ ज्यादा धेना चाहिए और उपाय सबसे अच्छा उपाया हनुमान 40 डेली कम से कम 11 बार हनुमान 40 के आपको पार्ट करने हैं और कोई भी देवी आर अब जब करें आपको यह जो इससे नुकसाम होने वाले हैं यह नहीं मिलेंगे यह कम मिलेंगे हाँ प्रॉफिट जो है आपको जो मिलना चाहिए था वह प्रॉफिट आप तक पहुंच जाएगा करक राशी के बाद बात करें अगर सिंग राशी की देखिए अगर आपकी जन्म कुंडली पांच नंबर से शुरू होती है यह आपकी जन्म कुंडली में जहां पर भी चंद्रवा बैठे हैं अगर उधर पांच नंबर लिखा है तो यह राशी वाल आपको देखना है मंगल शनी और शुक्र का जो कॉमिनिशन है आपके सेवेंध हाउस में हो रहा ह अगर आप अपने किसी तरह गुष्टे में काबू पा लें ऐसी आपको इस तरह परिस्थितियां देखने को मिल सकते हैं कि अचानक आपको इतना गुष्ट आ जाएगा जो आपने खुद नहीं सोचा होगा कि मैं गुष्टे में यह चीज बोल या कर सकता हूं अगर आपन आपके जो लाइफ पार्टनर है उनके साथ आपकी कोई अनबन थी उसे दूर कर देंगे आपकी लाइफ पार्टनर को हेल्थ से कोई इशू था उसे सही कर देंगे अगर आपके बिजनस में लगता लॉस चल रहा था उसे ठीक कर देंगे बिजनस में बहुत जादा अप ड लेकिन कम से कम आप आगे बढ़ सकते हैं और यह confirm हो सकते हैं कि आपको शादी करना है यानि कुल मिलाके जिन लोगों की शादी नहीं हुई उनके लिए शादी का ये योग लेकर आ रहा है और बहुत अच्छा शादी का योग बन रहा है या जो लोग जॉब भी कर रहे हैं उनके लिए भी कही न कही यो गोचर ठीक होने वाला है आप प्रमोशन और इंक्रिमेंट के उम्मीद कर सकते हैं मंगल शुकर और शनी का जो सीधा संबंद बनेगा वो आपके लगने से बनेगा और मैंने कई बार आपको बोला कि जब भी मंगल और शनी इस तरह के intensive planet आपके लगने को देखें तब सबसे ज़्यादा challenging हो जाता है खुद की उपर काबू रखना आपको अभी यह सुनने में लग रहा होगा कि हाँ कोई वीडियो चल रहा है वीडियो में तो ऐसा बोला जा हम क्यों गुस्सा करेंगे या हमें क्यों गुस्सा हैगा आप यह समझे कि कोई इंसान सुबह नौ बजी अपने घर से ऑफिस के लिए निकलता है लेकिन रास्ते में उसका चोटा सा एक्सिडेंट हो जाता है और जगड़ा बढ़ रूप ले लेता है और दोनों व्यक्ति पुलिस स्टेशन पहुंच जाते हैं अब सोचिए कहां वो व्यक्ति सुबह नहाद होकर अपने आफिस के लिए निकल रहा था कहां वो व्यक्ति पुलिस स्टेशन में खड़ा है पर इस्थितियां बदलते हैं टाइम नहीं लगता है कि ऐसा होगा नहीं जब होना होता है तो एक एक सेकेंड से चीज़ें हो जाती हैं, आपको सब से ज़्यादा अपने गुस्ते पर काबू रखना है, अगर आप बहुत ज़्यादा खुश हैं, तो चुप हो जाएए, कोई डिसीजन न लीजे, अगर आप बहुत ज़्यादा दुखी हैं, तो भी चुप हो जाएए मंगल कहेंगे जल्दी करो, जल्दी करो, शनी कहेंगे थोड़ा सा ठैर जाओ, इन दोनों चीजों के बीच में आपको बैलेंस करना होगा, और यकीन करिए ये जो इस्थिती है, यही इस्थिती कहीं न कहीं आपके गुस्थे का कारण भी बनेगी, तो all over सिंग लगन और चाहिए कि आप अपने गुस्थे पर काबू रखें, शनी की एक द्रिष्टी जो आपके भागे में पढ़ेगी, यह भागे को भी अच्छा करने वाली है, हाला कि नीच द्रिष्टी यह पिता की सहत का ध्यान रखना होगा, मंगल की द्रिष्टी टैंथाउस में पढ़ र पद और प्रतिष्ठा, तीनों चीजों में इंक्रीमेंट हो जाना ही मंगल की चौथी द्रिष्टी जो कि आपके टैंथाउस में पढ़ रहे को दिखाता है, तो मेक शेवर कि आप हनुमान जी के आरापना करते रहें, डेली के डेली कम से कम ग्यारा पाथ हनुमान चाली सक करें, सिंख राशी के बाद अगर बात किया जाए, कन्या राशी की देखिए, अगर आपकी जन्म कुन्ली छे नंबर से शुरू हो रही है, तो ये राशी फल आपको देखना है, अगर आपकी जन्म कुन्ली में जहां पर भी चंदमा वैठे हैं, वहाँ छे नंबर लिखा ह कर piace सबसे ज्यादा यूब काराशी आपके धनभाव में पर लिए सबसे पहले तो बता हूं का आपके लिए अस्त हो जाना भी आप नहीं एक बात तो तैह है कि जितना परेशान आपको बीतह समय में होना था आप उलिए अप उन욱ada निकलने का टाइम आ गया है अपने दुश्मनों को मुहतोड जवाब यहां से मंगल एक द्रिश्टी से आपके भागय को देखेंगे जो की अच्छा है मंगल की द्रिश्टी भागय भाव में पढ़ती है तो भागय को कोई नुकसान नहीं होता बशरते आपको धार्मिक रहना होगा यह पिता के स्वास्त के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक जाएंगे यह कुणली में मंगल और शनी बिग्रेश्ट में आपको और इफर्ट डालने पढ़ेंगे इसके अलावा मंगल की लगने में पड़ेगी जो कि गुस्सा और जल्दवाजी इन दोनों को बढ़हा देगा हलाकि छटे भाव में मंगल और शनी और शुक्र इनका होना ही ये दिखाता है कि भले ही आपका गुस्सा बढ़ जाए या कुछ भी हो अगर आपसे इस टाइम पर कोई भिड़ता है अगर आपके सामने कोई परिस्तिती आती है तो जीतना लाश्ट में आपको ही है लेकिन देखिए हम ही जीतेंगे इस बात के बेस पे किसी से लड़ाई मूल ले लेना ये कहां कि बुद्धिमानी है तो कोशिश आपको यही करनी है कि आप किसी से लड़ाई मूल ना ले अब शनी की बात किया जाए तो शनी आपके एट्थ हाउस को देखेंगे धीरे धीरे आप देखेंगे कि आप अपने साइट आ रहे हैं यानि आप बचाओ पक्ष की तरफ बढ़ रहे हैं और शनी आपके पराकरम को भी देखेंगे यहाँ पर वो पराकरम बढ़ा देंगे आपका और आपको लगतार मेहनत करने के लिए तो चटे बाव से मंगल शनी और शुक्र का गोचर भागे कभी गोचर जब चटे बाव से होता है तो कहते हैं इस टाइम पर कोई बड़ा गौवर्मेंट का एक्जाम क्रैक होता है पहली चीज, दूसरी चीज, मंगल और शनी जैसे ग्रह बार्वे को देख रहे हैं, then make sure कि आपके अपनी जन्म कुंडली में ये दोनों ग्रह बिगड़े हुए ना हो तो ज्यादा बहतर है, उपाई के लिए क्या करें हनुमान जी की आराधना, हनुमान जी के मंगल और शनी हनुमान जी को चोला चड़ाएं, डेली हनुमान जी की दर्शन करने जाएं, हनुमान जी के आगे घी का दिया जलाएं, या तिल के तेल का दिया जलाएं, या आप सरसो के तेल का दिया जला सकते हैं, जो भी अवैलिबल हो, और इसके अलावा आप डेली किसी हनुमान मंदि है वो संगर्ष किस्तिती कम हो और आपको प्रॉपिटेबल रिजर्ट ज्याद दें कन्या राशी के बाद अगर बात किया जाए तुला राशी जिनकी भी जन्मकुंडली साथ नंबर से शुरू होती है यह जिनकी भी जन्मकुंडली में जहां पर बैठे हैं साथ नंबर दोतेयेश होते हैं यानि धनभाज के सव्मिए शुकर की बात किया जाए तो शुकर आपके एट था९ॉजज़ के लॉडड होते हैं इसलिक वह आपके संतान है और उनकी तरब से आपको कोई चिंता लंबे टाइम से चली आ रहे थी वो चिंता दूर हो जाएगी यहाँ पर जैसा हम लोग बोलते हैं कि शनी की साथ में दृष्टी है यह हो जाएगा वह हो जाएगा जब शनी योग कारक होंगे ना और शनी की दृष्टी जब आ आ रही थी वैवाहिक जीवन में मैरेड लाइफ में यह जो परिशानिया चली आ रही थी आपके बिजनस में वो खट्म हो जाएंगी तो ऐसा नहीं होगा जूट बोलने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि ऐसा जब नहीं होगा देन आपको फिर यह लगेगा कि मैंने क्यों की बात सुनी सेवेंथ हाउस में शनी की द्रिश्टी आपको परिशानियों से प्रोटेक्ट कर देगी लाइक अगर आपके लाइफ पार्टनर की हेल्थ में कोई इशू चला आ रहा था तो उसमें थोड़ा ब्रेक लग जाएगा यह आपको सही सेल्यूशन दिख जाएगा बिजनेस में अगर बहुत उठा पटक चल रही थी तो थोड़ी सी स्टेबिल्टी आ जाएगी यहां से फिर अब आपका आगया आपको कर्म लेकर जाएगा शनी और मंगल शुकर के फिफ्ट हाउस में द्रिश्टी आपके संतान पक्ष के लिए अच्छी है लेकिन जैसा म लोग हेल्थ इशू सोसाइटी से इशू आसपास की लोगों का परेशान करना ताने मिलना लोगों का यह एहसास कराना जिससे लेना एक न देना दो वह इंसान भी परेशान करने आ गया इस्थितियां बिल्कुल नॉर्मल दिखाई देती है लेकिन उसमें भी विक्ति हमार शनी राशी से जब फिफ्थ हाउस में चलते हैं तो प्रॉब्लम क्रियेट करते हैं उन प्रॉब्लम में यह आप क्या करेगा ब्रेक लगाएगा पहली चीज़ शनी मंगल और शुक्र तीनों की एक साथ दृष्टी पढ़ेगी आपके 11 था उसमें इंकम के लिए अच्छी अच्छी इस एक्छा पूरती जैसे मैंने आप से कहा 11 था समय एक्छाओं की पूरती को दिखाता है एक्छा क्या जो भी आप इसके पहले तो बहात अछा हो वह काम आपके complete हो जाएंगे और वो काम आपके पूरे हो जाएंगे मंगल की एक दृष्टी आपके बारमे भाव में पढ़ेगी इसलिए आपको थोड़ा सा अपनी health का ख्यार लखना है खास तोर पे अगर आप athlete वगरा हैं या आप कोई ऐसा खेल खेलते हैं दौरने भागने वाला तो उसमें थोड़ा सा अपनी health का थोड़े से चोट चपेट एक्सिडेंट इन चीज़ों का आपको क्या करना है ध्यान रखना है इसलिए क्योंकि मंगल की एक चौथी दृष्टी आपके एट थाउस में पढ़ रही है और मंगल की आठी दृष्टी आपके बारवें बाहो में पढ़ रही है यही रीजन है कि मैंने आपसे कहा कि आपको थोड़ा सा समभल के रहना चाहिए केस दौरान कोई छोटा मोटा एक्सिडेंट या चोट चपेट या अचानक तबियत का खराब हो जाना ब्लड से जोड़े इंफेक्शन होना इनके चांसे दिखाई दे रहे हैं अचानक आप किसी कोट केस या लिटिगेशन के मामले में फंच जाए इससे भी आपको अलर्ट रहना चाहिए और लोवर अगर तुला लगन की बात किया जाए तो यहां पर एक अच्छी चीज यह है कि शनी मंगल और शुक्र की जो कंबाइन दृष्टी है जो आपके इले आप इस टाइम पर बुवी तरह इमोशनल इंबैलेंस्ड है आपने देखा होगा कि आपको शारीरिक रूप से हो सकता है इस समय कोई परेशानी ना हो लेकिन लोग मांसिक रूप से आपको परेशान करने में तुले हुए हैं यह आपकी आसपास की परिस्थिति आपको टे देली करना चाहिए हनुमान जी के सामने घीका दिया जलाकर और हनुमान जी के मंदिर का दर्शन चाहे आपके घर के आसपास कोई छोटा मंदिर क्यों ना हो वहाँ पर डेली दर्शन करने के लिए जाए और अगर कर सकें तो ब्लेडी हैं तो भी और अगर पुरुश हैं त चलने की वज़े से हो रही थी वह परिशानी आपकी दूर हो जाएंगे तुला राशी के बाद अगर बात किया जाए विरिश्चिक राशी की देखिए अगर आपकी जन्म कुंडली आठ नंबर से शुरू हो रही है या आपकी जन्म कुंडली में जहां पर भी चंद्रा होते हैं और बार में भाव को समय होते हैं चौते भाव में मंगल और शनी का गोचर करना नो डाउट ये प्रापर्टी के लिए तो बहुत अच्छा है इस दौरान मोस्ट प्रोबैबली आप अपने लिए कोई नो कोई प्रापर्टी खरीदें लेकिन अगर आप इस लेते हैं या फिर कोई नया घर खरीद लेते हैं या फिर कोई नए गाड़ी खरीद लेते हैं अब ये स्थितियों पर depend करता है, हो सकता है आपकी कुंडली में ये तीनों ग्रहों की स्थितियां कुछ इस प्रकार से हों, कि हो सकता है आप अपने लिए बस महेंगे कपड़े ही खरीद पाएं, ये महेंगे जूते ही खरीद पाएं, तो ये देखना होता है कि आपके अपन आपके घर में जो है वो नेगेटिव बात अवरन बना रहता है आपकी कोई बात नहीं सुनता या घर वालों की बातों से आप परेशान हो जाते हैं ये चीज बढ़ने वाली है और खास तोर पे आपको अपनी मदर की हेल्थ का ख्याल भी रखना होगा क्योंकि ये तीनों ही रहे एक जगह पर द्रिष्टी डालेंगे और वो होगा आपका टैंथ हाउस वर्क प्लेस में ये बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाला होगा जिन लोगों के पास जॉब नहीं थी उन्हें जॉब मिल जाएगी जो लोग जॉब की तैयरी कर रहे थे उनके लिए अच्छ कामों को पूरा कर देंगे यह वो काम जो स्लो प्रॉसेस से चल रहे थे कि आपको बार बार उन्हें पुश करना पड़ा था लेकिन काम होई नहीं रहा था तो वो काम आपके बढ़ने लगेंगे शनी की दृष्टी आपके छेठे भाव में पढ़ेगी हाला की नीच चल रहे थे उन्हें कही न कहीं यह पूरा कर देंगे जाए कर विरृष्चिक लगन और मंगल का लगन है और मंगल के लगन का मतलब हिया हनुमान जी मंगल और शनीवार सुन्दर पार सुनयशान बाट है हनुमान जी को मंगल और शनी वार सिंदूर चड़ाइए इसके लावा आपको किसी भी तीसरे उपाय की जरूरत नहीं है इसी उपाय से आपको अच्छे हडाऊ से होने जा रहा है जो कि मेरे हिसाब से बहुत अच्छा है और यहां पर शनी आपके दूसरे भाव के स्वामी होकर तीसरे भाव में खुद की राशी में गोचर कर रहा है मंगल की बात किया जाए तो मंगल आपके फिफ्थ हाउस के लौड होते हैं और आपके इलेवन तीसरा भाव मंगल को भी बहुत पसंद है और तीसरा भाव शनी को भी बहुत पसंद है शुक्र तीसरे भाव में कोई बहुत खास रिजल्ट नहीं देते मंगल और शनी का तीसरे भाव में गोचर करने का मतलब यह है कि यह आपके एफिशियंसी को बढ़ा देंगे आप द जाएगी, efficiency को no doubt ये बढ़ा देगी और ऐसा कहते हैं कि तीसरे भाव से मंगल और शनी का गोचर हो, तो ऐसा इंसान इस दोरान अपने पराक्रम के बल पे कोई ऐसा काम कर गुजरता है, जिस काम की वाहवाही उसे जीवन भर मिलती है, कि आरे वाह उस इंसान ने तो इस टाइ आप पूरा कर सकते हैं, ये बात याद रखेगा, शनी की एक द्रिष्टी आपके 5th house में पढ़ेगी, क्योंकि नीच द्रिष्टी है और आपके लगने के लिए कारक नहीं है, तो relationship और आपकी health इसके लिए अच्छा नहीं है, शनी की एक द्रिष्टी आपके 9th house में पढ़ और पैसा डूब जाए, इसके भी चांस थोड़े से बन कर आते हैं, मंगल की एक द्रिष्टी आपके 6th house में पढ़ेगी, ये आपको परिशानियों से बचाने वाली तो होगी, शत्तु अंत्रा बना देगी आपको, आप अपने दुश्मनों के उपर हावी हो जाएंगे, क खास तोर पे दिया हुआ पैसा डूबने या फसने के पूरे-पूरे चांसे हैं, मंगल की एक द्रिष्टी आपके 9th house में पढ़ेगी, जो भागे के लिए अच्छी है, हाला कि फादर की हेल्थ का आपको ख्याल रखना है, और 10th house में मंगल की द्रिष्टी extreme power को दिखाती ह क्योंकि मंगल आपके 12th house के और 5th house के लौड हैं, तो पंचम भागो स्वामी 10th house से गोचर करेगा, इस दौरान आप अप अपनी बुद्धी से, अपनी इंटेलिजेंस से, अपने फैसलों से कोई न कोई ऐसा पोस्ट जरूर मिलेगी या कोई न कोई ऐसा काम जरूर करेंग यह है कि अगर आपका काम किसी ट्रैवल से जुड़ा हुआ है, टूरिजम से जुड़ा हुआ है, लाइक रेस्टराउन या छोटा मोटा होटल, इस तरह या शुक्र से जुड़े, कोई दूसरे काम उसे जुड़ा हुआ है, तो यह आपके लिए अच्छा है, शुक्र की द कुनली में ये प्रभाव कैसा है और उपाय के तोर पे आपको भगवान-विष्णु के आराधना करी चाहिए क्योंकि आ κάν भादिदी के बेहस्पतिवार के ब्रेहस्पतिवार के विष्णु सहस्तनाम का पाट करें गायतरी मंत्र की जो भी हो उसका jak करें और विश्णु सहत नाम का पाथ हर ब्रहस्पतिवार करें अगर कोशिश करें हफते में तीन बार कर पाएं तो और अच्छा इसके साथ कम से कम तीन पाथ हनुमान आपके फॉर्थ हाउस के लॉर्ड हैं और इसके साथ इलेवन्थ हाउस के लॉर्ड हैं शुक्र की बात किया जाए तो आपके फिफ्थ हाउस के लॉर्ड हैं और इसके साथ आपके टैन्थ हाउस के लॉर्ड हैं बहुत अच्छा कॉमिनेशन है धन के लिए बहुत अच्छा ह वो आपके पद हो, आपकी नौकरी हो, प्रतिष्ठा हो, कोई भी चीज़, सारी चीज़ें कहां जाकर जुड़ रही हैं, धन से जुड़ रही हैं, सारी चीज़ें कहां से जाकर जुड़ रही हैं, आपके परिवार से जुड़ रही हैं, हो सकता है इस दोरान आप लोग कोई नौकरी जो आप जॉब कर रहें उस जॉब से भी बहतर आपको कोई ओफर मिल जाए जिसकी तरफ जाने के लिए आप सोच सकते हैं शनी की बात केज़ए तो शनी यहां से तीसे द्रिश्टी आपके चौते भाव में डालेंगे जो की प्रॉपर्टी के लिए ठेक है लेकिन मदर की हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है प्रॉपर्टी में इशूज हो सकते हैं अगर कोई नहीं प्रॉपर्टी खरीद रहें तो म कर लीजेगा नहीं बाद में आपको प्रॉपर्लम होगी शनी की द्रिश्टी आपके एट थाउस में पड़ेगी जहां पर मंगल और शुक्र दोनों देखेंगे और यह द्रिश्टी कोई बहुत अच्छी द्रिश्टी नहीं के लिए ज्यादा अच्छी है जो लोग ऑकल् बढ़ सकता है अगर आप जॉब कर रहे तो उसमें आपको कोई इंक्रीमेंट लग सकता है मंगल के बात किया जाए तो मंगल एक चौथी द्रिश्टी से आपके फिफ्थ हाउस को देखेंगे जो कि उन लोगों के लिए जो लोग रिलेशन्शिप में हैं बहुत अच्छा नहीं है आपकी इगो की वज़े से आपके रिलेशन में कुछ प्रॉब्लम सा सकती है मंगल की एक द्रिश्टी आपके एट्थ हाउस में पढ़ेगी तो मैंने जैसा आपको बताए एट्थ हाउस से मंगल का संबंध ही दिखाता है चोट चपेट एक एक द्रिश्टी मंगल पढ़ेगी हाला कि मंगल के लिए यह लगन कारक नहीं है यह क्योंकि मंगल फोर्थ हाउस के और इलेवन थाउस के लौड है तो आय भाव का स्वामी होकर भागे भाव में उनकी द्रिश्टी पढ़ रही है क्योंकि जब आय भाव से भागे भाव का संबंध बनता है तो भ कहीं न कहीं थोड़ा सा आपके भागे को बूस्ट करने वाला होगा यह यह यूं कह लीजे कि आपके फिनांशियल स्टेटस को थोड़ा सा बूस्ट करने वाला होगा दूसरे भाव में यह द्रिश्टी जो पढ़ रही है इस टाइम पर आपके परिवार में थोड़ा सा प अपो बनाकर चलें अपनी वानि को बहुत नियंत्रना रखना होसाइक है अपनी वाणि के कहेंगे अपनी बाणी से गत्वाएंगे इससे सामने वाले को बुरा लग जाए और फिर इसके वज़े से वह आपको क्या करें आपको आपका और उनका रिलेशन खराब हो तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है प्रॉपर्टी के लिए पैसे के लिए फिनांशियल स्टेटस के लिए अच्छा है आपको अपने प समझने के बाद ही आपको क्या करना चाहिए्ख कर न चाहिए उपपाय के तॉर फे मैं आपसे यही कोँगो कि हनुमान . 빠ट करिए कम सेकं ग्यारा पार डेली हनुमान 9 के पढ़े मंगल और शनिवार हनुमान जी को चॉला चढ़ाने झाये और डेली कम से कुमा किसी भी हनुमान मंदिर जाके हनुमान जी की दर्शन करें आपको काफी प्रॉफिट या काफी लाभ देखने के लिए मिलेगा मकर राशी की बात कुम्भ राशी की अगर बात किया जाए देखिए जिनकी भी जन्म कुणली 11 नंबर से शुरू होती है उनको ये राशी फल देखना है शनी आपके लगने के स्वामी होके ही लगने में गोचर कर रहे है शशनामक महापुरुष राजयोग लगा के और शनी आपके 12 आउस के लौड भी होते है मंगल की बात किया जाए तो मंगल आपके 10 आउस के लौड होते है इसके साथ साथ 3 आउस के लौड होते है शुक्र की बात किया जाए तो शुक्र आपके फोर्थ हाउस के लॉर्ड होते हैं और आपके भागे भाव के सौमी होते हैं भागे भाव के सौमी का लगन में गोचर करना बहुत अच्छा फोर्थ हाउस के लॉर्ड का लगन में गोचर करना बहुत अच्छा आपके जन्म कुंडली में अगर शुक्र अची स्थिति में है दनिये आपके लिए भागे को बढ़ाने वाला गोचर है इस दौरान आपके जो भी काम जिनका आप सपना देख रहे थे वो पूरे हो जाएंगे ये तय है अगर कोई चीज लेना चाह रहे थे नहीं ले पा रहे थे तो वो भी कोई डील फाइनल नहीं हो पाई थी वो डील फाइनल हो जाएगी लाइक भाग ये से जुड़े जितने काम है वो हो जाएंगे और भाग ये की ज़रूरत हर इंसान को जिन्दगी के हर फेज में होती है कोई इंटर्व्यू देने गाए सिलेक्शन होगा की नहीं होगा कोई एक्जम रिटन दे कर आए हैं पतनी सिलेक्शन होगा की नहीं होगा वो सारी चीज़ों के लिए बहुत अच्छा है अब क्योंकि शनी लगन में ही गोचर कर रहा है और लगन में ही मंगल आ गया है दोनों का नेचर बिल्कुल डिफरेंट है शनी जहांत अभी तक आपको ये चीज़ें सिखा रहे थे कैसे धीमे धीमे चलना है या आपकी लाइफ के मेजर चेंज़ेस कैसे हैंडल करने है मंगल क्या जाने की वज़े से अलग एनरजी आपको महसूस होगी ये एनरजी आपने पहले कभी महसूस नहीं की होगी लाइफ की कुछ बड़े डिसीजन आपकी लाइफ में आने वाले हैं लाइफ की कुछ बड़े चेंज़ेस आपकी लाइफ में आने वाले हैं शुकर के लिए कहना ही नहीं शुकर की कवल एक दृष्टी है तो impo 7 लोगों के लुए जिनकी मेरीड या प्रॉब्लम आ रही थी प्रॉब्लम खटम हो जाएगी क्योंकि कुम्भ लगन या कुम्भ राशी वाले लोग शनी की साड़े साती भी देख रहे थे तो इसी वज़े से इस दौरान साड़े साती के दौरान जो मानसिक टेंशन परेशानी या इस्थितियां बिगड़ रही थी वो इस्थितियां कहीं न कहीं जाकर थोड़ी ठीक हो आपके रिष्टे में कुछ problem आ रही थी या उनकी health में कुछ issue था वो दूर हो जाएगा, problem जो आ रही थी या जो issue हो रहा था वो भी दूर हो जाएगा, यानि रिष्टे जो है वो पहले से थोड़ा बहतर हो जाएगे, शनी की एक दृष्टी आपके 10th house में पढ़ेगी, और 10 अच्छा इसका result देखने के लिए मिले, same as आपको इसके और अच्छे result देखने के लिए मिलेंगे, अगर मंगल की बात के जाएगे, तो मंगल चौथी दृष्टी से देखेंगे, 4th house को जो की property के लिए अच्छा है, मदर की health के लिए अच्छा नहीं है, इसलिए मदर की health का महाल होता है, तो आप ही चुप हो जाएं, ताकि वो लड़ाई और जगड़ा और ना बढ़ने पाए, इस दौरान काफी हद तक मैंने देखा कि कुम लगन और कुम भराशी के लोगों को business और married life दोनों में problem देखने के लिए मिल रही है, वो problem कहीं न कहीं आप थोड़ा सा क थोड़ा सा धीमे से गाड़ी चलाएं, ज्यादा स्पीट से गाड़ी ना चलाएं, रास्ते में निकलते वक्त alert रहें, और कोशिश करने कि किसी से कोई छोटा मोटा भी लड़ाई जगड़ा हो, तो वो लड़ाई जगड़ा बढ़ने ना पाए, आप उसे पहले पीछे हो की energy को भी absorb करना है, उसका use करना है, और शुक्र तो आपके लिए profitable हैं भी, तो कुम्भ लगन और कुम्भ राशी के लिए सबसे बढ़ियां उपाय है हनुमान चाली सा, डेली कम से कम 11 पाठ हनुमान चाली सा के, इसके साथ मंगल और शनिवार हनुमान जी को चोला चड़ान ना हो, तो जो tension आपको चले, इस tension में थोड़ा कमी आएगी और रास्ते आपको खुलते हुए नजर आएगा, चलिए अब बात कर लेते हैं, लास्ट राशी के बारे में ये है mean राशी, जिनकी भी जन्म कुंडली 12 नंबर से शुरू होती है, उनको ये राशी फल देखना ह जहां पर भी चंद्रमा बैठे हैं, अगर उधर 12 नंबर लिखा है, तो आपको ये राशी फल देखना है, आपके लिए ये गोचर आपकी राशी से 12 थाउस में होने जा रहा है, शनी की बात किया जाए तो शनी आपके 11 थाउस के लौड होके 12 थाउस में आपने ही राशी म होते हैं, क्योंकि वो आपके भागे भाव के स्वामी हैं और भागे भाव को स्वामी होके जब भी भागे इस 12 थाउस में गोचर करते हैं, तो ये टाइम इंसान के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम को कम करने वाला होता है, मतलब जैसे कोई काम या किसी परेशानी से आप ब खर में बोर हो रहा हैं, कहीं बाहर जाके थोड़ा सा घूम आएं, ये टाइम बहुत अच्छा है, या विदेश जाना चारहे थे, तब तो उसके लिए बहुत अच्छा है, आपको विदेश जाने के पूरे-पूरे चांसे देखने के लिए मिलेंगे, शुक्र की बात किया था, बस प्रॉब्लम्स हैं कि चली आ रही है, एक के बाद एक चीजने उनके लाइफ में लगी हुई है, उनके लिए ये बहुत अच्छा है, क्योंकि उनको अब अपनी मुसीबतों से बचने का रास्ता दिखाई दे जाएगा, भागेश बार्मे भाव में गोचर कर रहे ह तो जवाब है कि सब को नहीं मिलता, लेकिन क्योंकि भागेश बार्मे से बैटके आपके थार्ड हाउस को देखेंगे, तो ये आपके महनत कर रिजल्ट आपको दिला देंगे, ये सारी चीजने तब ही ज़्यादा होंगी जब आप अपने जन्मिस्थान से थोड़ा दूर हूँ, अगर आप अपने जन्मिस्थान में ही हैं, तो इस चीज में थोड़ा सा कमी देखने के लिए मिल सकती है, इसके लावा मंगल और शनी, दोनों की कमबाइन दृष्टी आपके सेवेंथ हाउस में पड़ेगी, मैं इसे बहुत अच्छा मानता हूँ, क्योंकि ये प् अच्छा नहीं है, लेकिन बिजनेस के लिए बहुत अच्छा है, इनिशियेटिव बिजनेस के लिए बहुत अच्छा है, बिजनेस में ग्रोथ के लिए अच्छा है, लेकिन लाइफ पार्टनर की हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है, तो आपको सिर्फ अपनी लाइफ पार बहुत हो सकता है कि वर्क लोड की वज़े से या वर्क प्रेशर की वज़े से कई बार आपसे किसी नों कुछ बोला और आपने भी तैश में या गुस्ते में आकर उससे कुछ बोल दिया इससे आपको बचना है पहला शनी दूसरी दृष्टी आपके सिक्स थाउस में पढ़ बारवे में खुद की राशी में गोचर कर रहे शनी नाइन थाउस में देखकर भागे को कमजोर करने का काम करते हैं और संगर्श को बढ़ा देते हैं वैसे जो मीन राशी है इनकी इनिशियेटिव वाली साड़े साथी चल लई है तो आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज हैं ताकि आपके पास जब पैसा ही नहीं रहेगा तो आप वैसी उल्जन में आ जाएंगे परिशानी में आ जाएंगे आपकी सेविंग खतम करा देते हैं चटे भाव में दृष्टी डालके आपके पुराने पुराने दुश्मनों को पता नहीं कहां से एक्टेव कर देते हैं आपको ऐसा लगने लगता है कि हर कोई इंसान आपके पीछे पड़ा हुआ है या हर इंसान जो है आपसे कहीं न कहीं बदला निकालने के कोशिश कर रहा है भागे भाव में दृष्टी डालके आपके भागे के सपोर्ट को खीच लेते हैं आप कोई भी इंसान हो जब कारी माना गया है लगजरी को पूरा करने वाला माना गया है लेकिन क्योंकि यह मंगल के साथ हैं इस वजह से आपको अपने नेचर में बहुत ज्यादा बदलाव करने पड़ेंगे और आप समझ रहे होंगे मेरा इशारा किस तरफ है तो इस दौरान भूल कर भी कोई ऐसी गलती ना करें आप मैरेड हो तो भी अनमैरेड हो तो भी जो बाद में आपको प्रॉब्लम क्रियेट करें या आपने अपने से जान बूच कर आपने कोई ऐसा फैसला लिया जिसकी वजह से बाद में आपको रिग्रेट करना पड़ रहा है या प्रॉब्लम भंस रहे हैं त कि आप कुछ न करें और परेशानियों से आप बाहर आ जाएं आप अपनी परेशानियों से लड़ रहें होंगे तो उस समय ये गोचर आपको परेशानियों से बाहर निकाल लेगा मीन राशी के लिए सबसे अच्छा उपा है ब्रहस्पतिवार तो ब्रहस्पतिवार विश्णु सहस्तर नाम का पाठ मंगलवार शनिवार सुंदर कांड का पाठ जो किसी हनुमान मंदिर में जाकर ही किया जाए इसके अलावा डेली शाम को हनुमान मंदिर में जाकर हनुमान जी की दर्शन करना करना पीपल के नीचे घीका दिया जलाना यह सारी चीज़ने अगर आप कर लेते हैं तो यह आपको औल ओवर से प्योर कर देगा सबसे पहले तो यह आपको शनी की साथी से बचा देगा यानि शनी की साथी से जो आपको प्रॉब्लम हो थी वो कम हो जाएंगी और इसके आपको वीडियो जो है समझ में आ गया होगा सभी राशियों के बाए में हमने चर्चा की राशी के बारे में आपको अंदाजा हो गया होगा तो अपनी राशी के एकिकरणी मों पाए भी झाल झाल